पहले दिल्ली से इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन और उसके बाद इंग्लैंड जाकर इसी विषय में पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई। कुछ समय के लिए नौकरी की, लेकिन फिर सब कुछ छोड़ छाड़ कर आ गए डेयरी के क्षेत्र में और अब यहाँ पर तमाम किसानों को, पशुपालकों को अपने साथ जोड़कर यहाँ पर डेयरी जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी फूड प्रोसेसिंग का काम कर रहे हैं। हम इस समय पहुंचे हैं Pilitbhit के टांडा विजैसी गांव में, जहां हमारे साथ मौजूद हैं इस समय निक्की चौधरी और उनके पति गौरव चौधरी, जो यहाँ पर अच्छी पढ़ाई करने के बाद कहीं नौकरी ना करके एक अच्छी डेयरी चला रहे हैं। यहाँ से उनके यहाँ जो उत्पाद तैयार होते हैं वो अन्य राज्यों तक भी जा रहे हैं। निक्की जी, एक चीज़ ये बताइए, पहले तो आप ये बताइए कहाँ से आपने क्या पढ़ाई की सबसे पहले?
अ, जी मैंने ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स में दिल्ली यूनिवर्सिटी से की है और masters in business economics and finance मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ सरे यूके से किया है।
बाहर जाके विदेश में जब कोई पढ़ाई करता है तो उसके बाद हमने देखा है ज़्यादातर लोग तो या तो वहाँ सेटल हो जाते हैं जॉब करने के लिए या वापस आते हैं यहाँ पे कहीं मेट्रो सिटी में रहने लगते हैं। आप एक गांव में रह रहे हैं, डेयरी चला रहे हैं, कैसे हुआ ये सब?
जी, मेरा हमेशा से ये मानना था कि जो एजुकेशन है, जब हम अच्छी पढ़ाई लिखाई कर लेते हैं तो उसका पर्पस इम्पैक्ट क्रिएशन होना चाहिए मेरे हिसाब से। तो आपकी पढ़ाई लिखाई सिर्फ आप तक ही सीमित ना रह जाए, वो अन्य लोगों के भी काम आए। और रूरल और फार्मर्स की तरफ मेरा हमेशा से इंक्लिनेशन था, तो मैंने इसी क्षेत्र को फिर चूज़ किया।
यहाँ पर आपका ये जो डेयरी का पूरा ये मॉडल है, ये क्या मॉडल है, इसके बारे में बताइए हमारे दर्शकों को।
जी, हम लोग टू थाउजेंड इलेवन में बेसिक डेयरी फार्मिंग मैंने सीखना शुरू किया। उसमें तीन चार साल तो मुझे सिर्फ सीखने में लगे। उसके बाद हमने dairy farming, commercial dairy farming start की और 2020 में हमने अ, 2022 में हमने वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बनाना शुरू किया।
क्या-क्या Dairy Products आप यहाँ पर बनाते हैं?
बेसिक अभी हम घी हमारा प्रीमियम प्रोडक्ट है, दही, पनीर, खोया, तो ये चार प्रोडक्ट्स हम लोग बना रहे हैं।
जितने प्रोडक्ट्स आप बनाते हैं तो इसके लिए जो रिक्वायरमेंट होती है दूध की, वो कहाँ से आप लोग के पास आता है? अपनी खुद की डेयरी से हो जाता है?
नहीं, अ, हमारी डेयरी के अलावा जैसे मैंने कहा हमारे 10 से 15 फार्मर्स तो डेली बेसिस पर हमें दूध देते हैं अपना, क्योंकि यहाँ पे मार्केट एक्सेस, मिल्क की मार्केट की बहुत बड़ी दिक्कत थी, तो वो सब चीज़ें भी सोच के हमने वैल्यू एडिशन शुरू किया था कि हम और फार्मर्स का दूध उठा सकें, उनको एक राइट फेयर प्राइस दे सकें। तो हम फार्मर्स जोड़ रहे हैं और जैसे जैसे हमारा एक्सपेंशन होगा काफ़ी फार्मर्स हमारे साथ जुड़ने के लिए इंटरेस्टेड हैं।
बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो किसान हैं वो अपने बच्चों को बाहर पढ़ाते हैं, कहते हैं किसान ना बनो, हमें तो ऐसे लोग भी मिलते हैं। लेकिन आपने खेती किसानी में आने को चुना, तो डेयरी सेक्टर को ही चुनने के पीछे कोई खास वजह?
जी, मेरी मैरिज के बाद यहाँ पे एग्रीकल्चर में आना हुआ था। मुझे ये तो क्लियर था कि मेरे को एग्रीकल्चर और फार्मर लेवल पे कुछ करना है, बट डेयरी क्यों चुना वो आपको मेरे से बेहतर मेरे हस्बैंड बताएंगे, क्योंकि उनका काफ़ी इंटरेस्ट था डेयरी में।
यानी जो शुरुआत थी वो आपके हस्बैंड से एक तरह से कह सकते हैं।
हाँ जी, डेयरी की शुरुआत उन्होंने की है, बिल्कुल।
अच्छा, तो यहाँ पर इस समय निक्की चौधरी के जो हस्बैंड हैं, उनके पति जो हैं, वो भी मौजूद हैं, गौरव जी। दोनों लोग मिल के इस पूरे अपने प्रोजेक्ट को चलाते हैं। गौरव जी, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे साथ।
Thank you thank you
गौरव जी, कैसे ये डेयरी से शुरुआत हुई? क्या मतलब ये घर में पहले से काम चलता था या फिर बाद में आपने शुरू किया?
देखिए, मिल्क जो है वो इंडिया का इंडिविजुअल लेवल पे लार्जेस्ट फूड प्रोडक्ट है। कंबाइंड वैल्यू मिल्क की it is more than the the combined value of grains and pulses. और बहुत बड़ी संख्या में फार्मर्स जो है small and medium farmers animal husbandry पे इनकम के लिए डिपेंडेंट है। तो हम लोग यहाँ पे तीन जनरेशन से फार्मिंग में हैं और बड़ी डिटेल में फार्मिंग में इन्वॉल्व हैं। दस से बारह तरीके की क्रॉप्स, ती, तीन से चार तरीके के एग्रो फॉरेस्ट्री ट्रीज़, हॉर्टिकल्चर, इन सारी चीज़ों में हम लोगों का पिछले करीब चालीस पचास सालों से यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट है। और as a third generation farmer जब मैंने ज्वाइन किया तो मेरी जिम्मेदारी मैंने मानी कि हम अब इसको आगे कैसे लेकर के जाएं। तो डेयरी एक ऐसा सेक्टर निकल के आया जो थोड़ा सा पीछे छूट रहा था। चूँकि मिल्क एक इतना बड़ा मार्केट है और प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी करता है देश की, तो हमने डेयरी सेक्टर को एक बिग विजन परस्यू करने के लिए सिलेक्ट किया। और जब इसमें हमारी बातचीत हुई कि भाई ठीक है, फार्मिंग में हम अच्छा कर चुके और फार्मिंग को डिटेल में समझ चुके हैं, अब हम दूसरे फार्मर्स के साथ कैसे काम कर सकते हैं ताकि उनकी भी इनकम बढ़े हमारे साथ साथ, और हम एक बिगर विजन को कैसे परस्यू करें इकोनॉमिक्स पढ़ने के बाद और एग्रीकल्चर से जुड़े हुई इकोनॉमिक इश्यूज़ को समझने के बाद हम क्या करें, तो उसमें डेयरी सेक्टर सबसे इम्पोर्टेंट निकल कर के आया। आ, उस विजन के साथ फिर हम लोगों ने मैंगो डेयरीज़ की शुरुआत करी 2022 में, जो हमारी स्टार्टअप है, जो D P I I T registered startup है, ताकि फार्मर्स के मिल्क को बेहतर प्राइस पे प्रोक्योर करके उसको प्रोसेस किया जा सके और एज अ सपोर्ट हम उन पार्टनर फार्म्स को प्रोडक्टिविटी एनहेंसमेंट के लिए जो भी दे सकते हैं वो दें। तो जो भी फार्मर को फॉडर के से जुड़ी हुई सपोर्ट चाहिए, चाहे वो मेज साइलेज है या वो बैलेंस्ड फीड है, लेटेस्ट सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके कंप्लीट राशन की बैलेंसिंग है, वो सारी सुविधाएं हम अपने पार्टनर फार्म्स को देते हैं जो, और वो काफ़ी आसान बना देता है उनको Milk Production करना एक बेहतर प्राइस पर। वो कम कीमत में अच्छा दूध पैदा कर लेते हैं और हम चूँकि अच्छी कीमत उनको देते हैं तो उनका overall per litre of milk एक हायर प्रॉफिट हमारे पार्टनर फार्म्स हासिल करते हैं, जो कोर उद्देश्य है मैंगो डेयरीज का।
या क्या रही आपके सामने?
सबसे बड़ी चुनौती तो यहाँ पर मार्केट एक्सेस था, दूध के बड़े खरीदार यहाँ पर नहीं थे, नहीं रहे।
दूसरा, राशन बैलेंसिंग जिसे बोलेंगे, राशन गाय के एनिमल के राशन को बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स चाहिए और उन सारी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके उनको बैलेंस करके एनिमल तक पहुंचाना वो फार्मर के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। उसको लेकर के टेक्निकल नो how और उन और उन इंग्रेडिएंट्स की अवेलेबिलिटी।
आज की तारीख में अगर बात करें, अभी तो नया स्टार्टअप है, लेकिन फिर भी अगर हम आपके टर्नओवर की बात करें एनुअल, तो वो कितना होगा?
अभी करीब सवा करोड़ का टर्नओवर हम लोगों का है। 2022 में हम लोगों ने शुरुआत करी।
नौकरी कर रहे होते तो अपने लिए रोज़गार होता, क्या लगता है इसमें आने के बाद दूसरों को रोज़गार दे पा रहे हैं?
ये तो बहुत बड़ा सेक्टर है, मिल्क डेयरी बहुत ज़्यादा बड़ा सेक्टर है, तो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट तो है ही है जो मैंगो डेयरीज़ में हम लोग देते हैं, लेकिन इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जब एक पार्टनर फार्म खड़ा होता है तो हम देखते हैं कि कैसे जो तमाम फैमिली मेम्बर्स थे जो जिनके पास काम नहीं था करने को, सडनली वो एंगेज हो गए, उनका कम जो कंप्लीट एम्प्लॉयमेंट उनको अपने फार्म पे मिल गया, कुछ उन्होंने फार्म्स पे एम्प्लॉई एम्प्लॉयज़ रख लिए। फार्म जब प्रॉफिटेबल होता है, किसी का डेयरी फार्म प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रहा है और जब वो प्रॉफिटेबल हो जाता है तो उस परिवार के अंदर में, उस किसान परिवार के अंदर एक बड़ा हम हम लोग उसकी लाइफ में परिवर्तन देखते हैं। एक बड़ा एम्प्लॉयमेंट और प्लस जीवन के अंदर परिवर्तन, दोनों इसमें होता है।
पहले सिर्फ एक दूध की डेयरी और उस दूध की डेयरी से अपना स्टार्टअप करके प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में आना 2022 में, तो ये जो इतने साल का बीच में गैप रहा, डेयरी में करते रहे, डेयरी से प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में आने के बाद कितना बदलाव आप देखते हैं, चाहे वो बात हो इनकम जनरेशन की, टर्नओवर, कितना फ़र्क पड़ा, क्या लगता है वो डिसीजन कितना उचित?
वो तो बहुत, उसके बिना तो कोई रास्ता आगे है ही नहीं। जब तक हम प्रोसेसिंग को कंट्रोल नहीं करेंगे और उस बाज़ार को तक हम नहीं पहुंचेंगे, तब तक प्रॉफिट्स हमारे पास नहीं आ पाएंगे।
तो आपने यहाँ पर सुना निक्की चौधरी को, उनके पति गौरव चौधरी को, दोनों लोग को इस तरह से दोनों लोग मिले और किस तरह से अब अपनी Dairy Industry में काम कर रहे हैं, प्रोसेसिंग का काम कर रहे हैं और जो सालाना टर्नओवर है वो भी सवा करोड़ रुपए पहुंच चुका है महज दो साल में प्रोसेसिंग के बाद से, जिसे अब और बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। शैलेश अरोरा, Gaon Junction.